नमश्कार मैं हूँ आपके साथ अनुश्कार आए और आप देख रहे हैं सिटी न्यूज बरेली आए बढ़ते हैं आज की खास ख़बर की और बरेली जेल से फरार कैदी को बिजनौर पुलिस ने दो तारीख में गरफतार किया था सजायफता कैदी ने बीती रात बाथरूम में अपने लोवर का फंदा बना कर फासी लगा कर आत्मत्या कर ली सुबह अस था ये जेल में न्यूक्त सिपाहियों ने जब बाथरूम खोल कर देखा तो कैदी मरत अवस्था में बाथरूम में पड़ा मिला पुलिस ने कैदी के शव का पंच्रामा भर कर शव को जला पॉस्ट मॉडम हाउस भेज दिया है मरतक कैदी नर्पाल और फुसोनु जनपत के रद पूर थाना शेत्र के गाउं मौजमपूर रायपूर का रहने वाला था 14 फरवरी 2009 को आरोपी मरतक कैदी ने एक नाबाल एक बच्ची के साथ दुशकर्म किया था इस दुशकर्म को लेकर मानने नयाले ने मरतक कैदी को आजीवन कारावास वा 15,000 रुपे का अर्थ दंड दे कर जھیल बीज दिया था कुछ समय के बाद मरतक कैदी को बिजनोर जेल से बरेली सेंट्रल जेल शिफ्ट किया था मरतक कैदी नरपाल एक फरवरी को सेंट्रल जेल बरेली से फरार हो गया था बीती रात मृतक कैदी द्वारा स्थाई जेल के बाथरूम में अपने लोवर से फासी का फंदा लगा कर रात में त्या करने का मामला सामने आया है इस घटना को लेकर पुलिस द्वारा जाच परताल की जा रही है अमरतक के शव का पंचनामा भर कर पुलिस ने पॉस्ट मॉडम हाउस भीज दिया है बरेडी सेंटरल जेल से फरार सजाय आफता अभ्यू नरपाल पुर सोनू जिसको किरत पुर पुलिस ने गिरफतार करके कल ही दाखिल किया था आज रात्रे में किसी समय उसने बात्रूम के रोशंदान के ग्रिल से लोवर से फासी लगा के सुसाइट कर लिया उसके साथ के स्थानी कैदी जब ट्वाइलेट गया तुन्होंने सुर मचाया उसको लटकते हुए देख करके स्थानी पुलिस योग अधिकारी वरा उसको ट्रेंड किया गया मेरे द्वारा योग मजिस्ट्रेट के द्वारा घटना स्थन रिचंड किया जा चुका है ग्यात हुआ कि यह किसी ब्यथा अथ्वा क्लेस बस इसका सुसाइट करना संभाब है यह व्युक्त किरतपुर था किया था उसके पशहाथ सेंटर जेल ब्रेली स्थान अंतरित अंतर्ष कि वा था। फरार होने के पशंत रिखतारीं में को रटना संभाय चलते यह उष्टेट क्रणों कि पत्वाइच स्थांड को कि यह सभाब है Fi इस संख में फिलाल इतना ही अगर आपको खबरे पसंद आए तो हमारे चानल से जुड़े रहने के लिए सिरी न्यूस बरेली को लाइक करें